Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANTI ALLERGIC DRUGS के बारे में। तो basic use of drugs and medicine के ये वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANTI ALLERGIC DRUGS के बारे में और हम करेंगे उनकी डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी। तो टाइटल स्लाइड के अंदर यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड के जो टैबलेट्स है तो वो भी ANTI ALLERGIC DRUGS के अंदर आते हैं। लिवोसेट्रिजिन आप देख सकते हैं, फैक्सोफिनाडिन है एंड फिनारेमाइन मैलेट कि जिसका पॉपुलर डोजेस फॉर्म आप देख सकते हैं, मार्केटेड फार्मूलेशन AVIL कि जिसकी स्ट्रेंथ है ट्वेंटी फाइव एम जी। उसी तरह से क्लोरफिनारेमाइन मैलेट के फोर एम जी के ये टैबलेट्स आप देख सकते हैं। तो ये सभी मेडिकेशंस को हम कहते हैं कि ये है ANTI ALLERGIC DRUG. तो अलग-अलग टाइप के जो एलर्जीज होती है, एलर्जिक कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए हम ये मेडिकेशंस को यूज़ करते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS का एंड्रॉयड एप्लीकेशन की जो गूगल प्ले स्टोर पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपके पास आईफोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं app from the app store. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए ANTI ALLERGIC DRUGS के बारे में। तो these are the class of medication use in a treatment of allergy, कि ऐसे मेडिकेशन की जो एलर्जी एंड एलर्जिक कंडीशन को ट्रीट करने के लिए हम यूज़ करते हैं और जितने भी अलग-अलग सिम्टम्स डेवलप होते हैं एलर्जी के अंदर, ये सभी को ट्रीट करने, ट्रीट करने के लिए हम ये मेडिकेशन को यूज़ करते हैं। तो all type of allergic reaction we can treat using this medication के जितने भी टाइप के जो अलग-अलग एलर्जिक कंडीशन होती है ये सभी को ट्रीट करने के लिए हम ये मेडिकेशंस को यूज़ करते हैं। और ये मेडिसिन में भी जो एंटीहिस्टामाइन्स है, तो antihistamines are popular in this category of anti allergic drugs. तो एंटी एलर्जिक्स के अंदर जो एंटीहिस्टामाइन्स है वो सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं as a anti allergic drugs.
तो यहाँ पे सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि हिस्टेमाइन जो है उसका हमारे बॉडी के अंदर रोल क्या है, कि जब हिस्टेमाइन जब एज अ केमिकल हमारे बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होता है तो वो क्या करता है। तो हिस्टेमाइन सबसे पहले समझो तो हिस्टेमाइन एक ऑर्गेनिक नाइट्रोजिनस कंपाउंड है और इन्वॉल्व होता है हमारे अलग-अलग इम्यून रिस्पॉन्सेस के अंदर। जैसे कि एज अ न्यूरोट्रांसमीटर वो काम करता है ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और यूटेरस के अंदर, और उसके एक्शन के तौर पे अलग-अलग इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्सेस देखने को मिलते हैं और ये मीडिएटर बनता है ईचिंग का। कि जब किसी को खुजली होती है, ईचिंग होती है, तो उसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी के अंदर हिस्टेमाइन एज अ केमिकल जो है वो प्रोड्यूस हुआ है। उसी तरह से जब इन्फ्लेमेशन जब होता है तो उसमें भी ये हिस्टेमाइन का एक रोल रहता है। तो इस तरह से हिस्टेमाइन जब प्रोड्यूस होता है तो वो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्सेज देता है, जिसके कारण आपकी बॉडी के अंदर आपको सूजन देखने को मिलती है, इन्फ्लेमेशन जो हम कहते हैं वो देखने को मिलते हैं, और मेडिएटर है ये ईचिंग का, जिसके कारण जब हिस्टामाइन प्रोड्यूस होता है तो आपको ईचिंग जैसा होता है, स्किन के ऊपर रैशेस जैसे डेवलप होते हैं और आपको खुजली वगैरह होती है। तो they play a central role in pathogenesis of allergic diseases. तो उसका रीज़न ये है कि हिस्टेमाइन जो है उसका एक सेंट्रल रोल है अलग-अलग जो एलर्जिक डिसीज है उसके पैथोजेनेसिस के अंदर। तो जब आप डिटेल में पैथोफिजियोलॉजी स्टडी करते हैं हिस्टेमाइन की, तो उससे आपको पता चलेगा कि जो अलग-अलग एलर्जिक डिसीज होती है, जैसे कि अटोपिक डर्मेटाइटिस, कि जिसको हम एक्जिमा भी कहते हैं, एलर्जिक रिनिटिस है, एलर्जिक अस्थमा है, तो ये सभी के अंदर एक मेडिएटर बनता है ये हिस्टेमाइन की इचिंग के लिए मेडिएटर बनेगा, इन्फ्लेमेटरी रिएक्शंस के लिए ये मेडिएटर बनेगा, और उसका जो रेगुलेशन होता है differential regulation of T helper lymphocyte. तो ये है main concept behind the allergy कि जब आपको एलर्जिक कंडीशंस अलग-अलग आपके बॉडी के अंदर डेवलप होती है तो उस वक्त ये हिस्टेमाइन जो है वो रिलीज़ होता है। और ये हिस्टेमाइन के जो हमने इफेक्ट देखी कि इचिंग के लिए एंड इन्फ्लेमेशन, ये दो प्रोसेस के लिए सबसे ज़्यादा ये रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जब आप एंटी हिस्टेमाइंस मेडिकेशंस यूज़ करते हैं कि हिस्टेमाइन के सामने उसके एंटीडॉट्स, तो वो हो गए उसके ऑपोजिट क्लास के मेडिकेशन, that is anti histamines. तो ये एंटी हिस्टेमाइन क्या करेगी, हिस्टेमाइन जो है वो एलर्जी प्रोड्यूस करता है आपके अंदर, तो एंटी हिस्टेमाइन ANTI ALLERGIC के तौर पे काम करेंगे।
तो यही मेन कॉन्सेप्ट है हमारे आज के लेक्चर का कि जब आपको अलग अलग एलर्जेंस के कारण जब एलर्जी होती है तो उस वक्त बॉडी के अंदर ये वाले केमिक ये जो केमिकल है हिस्टेमाइन, उसका लेवल सबसे ज़्यादा होता है, जिसके कारण आपको एलर्जिक सिम्टम्स डेवलप होते हैं। तो उसी को ट्रीट करने के लिए हम उसका एंटीडोट जैसे कि एंटी हिस्टेमाइंस यूज़ करेंगे कि जो ANTI ALLERGIC के तौर पे काम करेगा। तो ANTI ALLERGIC DRUGS के जो यूजेस है इस पर से आपको पता चल गया होगा कि जब आपको रैशेस जैसा डेवलप होता है, लैक्रीमेशन होता है मतलब कि आँखों में से पानी आना, रनी नोज़ मतलब कि नाक में से पानी आना, स्नीजिंग जैसा होना, रेड आइज हो जाना मतलब कि आँखें लाल हो जाती है और बॉडी ऊपर इचिंग होती है। तो आप सभी ने किसी न किसी बार इस टाइप के सिम्टम्स आपके बॉडी के अंदर डेवलप हुए देखे होंगे कि जब आपको किसी भी टाइप की एलर्जी हुई है। तो समझो कि आपको सिंपली किसी डस्ट की भी एलर्जी है तो उसके कारण तुरंत समझो कि आपको कॉमन कोल्ड जैसा फील होता है। तो उसमें सबसे पहला तो सिम्टम यही डेवलप होगा कि आपको स्नीजिंग जैसा फील होगा। स्नीजिंग के बाद तुरंत जो है वो रनी नोज जैसा होता है कि नाक में से पानी आना, लैक्रीमेशन होना, और फिर आगे जाके रेड आइज हो जाती है। तो ये सब एलर्जी के सिम्टम्स बनते हैं। तो ANTI ALLERGIC ड्रग ये सभी सिम्टम्स को रिड्यूस करती है and help to relieve the watery eyes, itchy eyes, nose, throat, runny nose and the sneezing. और इसके कारण हम अलग अलग कंडीशंस देखें कि जो कॉमन कोल्ड के कंडीशन, तो उसमें भी ऐसे ही सिम्टम्स डेवलप होते हैं। जब किसी को फ्लू लाइक सिम्टम्स होते हैं as well as for the allergic और अदर ब्रीथिंग इलनेस जैसे कि साइनसाइटिस आपको हुआ है, ब्रोंकाइटिस हुआ है, तो ये सभी के अंदर ANTI ALLERGIC ड्रग काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होती है। तो कई बार उनको एज अ सिंगल या फिर कॉम्बिनेशन के अंदर भी प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो एलर्जेंस क्या है वो आपको पता होना चाहिए कि ऐसे सब्सटेंस की जो आपको एलर्जी करके देते हैं कि जब कोई पर्सन इस टाइप के एलर्जेंस के कांटेक्ट में आता है तो तुरंत उसको जो है वो एलर्जी और उसके सिम्टम्स उसकी बॉडी के अंदर डेवलप होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम देखें कि कोई स्टूडेंट है जिसका नाम है समझो कि राहुल है, तो राहुल क्या करता है कि जब किसी भी डस्ट के कांटेक्ट में वो आता है तो तुरंत उसके अंदर अलग अलग सिम्टम्स डेवलप हो जाते हैं, जैसे कि रनी नोज होता है उसको। फिर दूसरा जो सिम्टम है कि वाटरी आइज जैसे सिम्टम्स डेवलप होते हैं कि आँखों में से पानी आना शुरू हो जाता है, रेडनेस डेवलप होती है आँखों के अंदर और कंटिन्यूसली उसको स्नीजिंग होते हैं।
After close contact to the dust. तो उसका मतलब ये हुआ कि राहुल को जो है वो डस्ट की एलर्जी है। तो जैसे ही वो ये डस्ट पार्टिकल्स या फिर डस्ट माइट्स के कांटेक्ट में आता है तो ये सभी सिम्टम्स उसके अंदर डेवलप होना स्टार्ट होता है। तो उसका मतलब हम ये कहेंगे कि condition in which the immune system react abnormally to foreign substance call allergen. तो अब क्या हुआ, ये राहुल है उसके लिए ये जो डस्ट पार्टिकल है वो फॉरेन सब्सटेंस या फिर एलर्जन का काम करेंगे। उसी तरह से कोई दूसरा है स्टूडेंट कि उसका नाम है समझो कि प्रकाश है, तो प्रकाश भी सेम इसी डस्ट के कांटेक्ट में आता है, बट उसको किसी भी टाइप के एलर्जिक सिम्टम्स डेवलप नहीं होते। तो उसका मतलब हम ये कर सकते हैं कि राहुल के लिए जो डस्ट है वो एलर्जन का काम करती है, मतलब कि उसके लिए ये वो हार्मफुल है, बट सेम डस्ट जो है वो प्रकाश के लिए हार्मफुल नहीं है, उसको किसी भी तरह के एलर्जिक रिएक्शंस नहीं करती। तो एलर्जेंस का ऐसा ही होता है कि किसी एक पर्सन के लिए वो हार्मफुल होते हैं, जबकि सेम एलर्जन किसी दूसरे पर्सन के लिए हार्मफुल नहीं होता। तो नेक्स्ट सेंटेंस हमारा यही है कि an exaggerated reactions by immune system to some harmless substance which normally does not affect the most people. कि ज़्यादातर सभी लोगों को ये एलर्जेंस अफेक्ट नहीं करते, बट जिन लोगों को उसकी एलर्जी होती है उन्हीं को ये सब्सटेंस जो है वो अफेक्ट करते। जैसे कि हमने जो एग्जाम्पल लिए राहुल एंड प्रकाश का, कि राहुल जो है उसको एलर्जी डेवलप हो जाती है तुरंत कि जब वो डस्ट के कांटेक्ट में आता है, और दूसरा जो है प्रकाश, उसको किसी भी तरह की एलर्जी नहीं होती कि जब वो डस्ट के कांटेक्ट में आता है। तो ये पर्सन टू पर्सन एलर्जेंस जो है वो वेरी होते हैं। तो जब किसी पर्सन को एलर्जी होती है अलग अलग सब्सटेंस से, तो उसके कारण एक्जेमा जैसा फील होता है कि एटोपिक डर्मेटाइटिस जो हम कहते हैं कि आपके स्किन के ऊपर रैशेस वगैरह डेवलप होना, वहाँ पे खुजली होना, तो ये एक कॉमन सिम्टम है। सेकंड, इची माउथ, माउथ के अंदर भी आपको खुजली जैसा होना, इचीनेस जैसा होना, स्वेलिंग फेस, कि आपके चेहरे के पोर्शन को आप देखें तो पहले के कंपेयर में काफ़ी आपको स्वॉलन फेस देखने को मिलेगा, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन, सूजन हुई देखने को मिलेगी। Same like that swelling of the tongue, जीभ का इन्फ्लेमेशन होना, swelling of the lips, nausea vomiting जैसा भी होता है, एब्डोमिनल पेन होता है, troubling in breathing, dizziness and diarrhoea. तो ये सभी अलग अलग सिम्टम्स जो है वो डेवलप होते हैं कि जब किसी को एलर्जी होती है। तो कौन से ऐसे ऐसे एलर्जेंस है कि जिससे आपको एलर्जी हो सकती है? तो एलर्जेंस की जिसने हमने कहा कि हार्मलेस सब्सटेंसेस है and that are a foreign to body and can cause allergic reaction in some people. कि सभी को ये एलर्जिक रिएक्शंस नहीं करते, बट कुछ लोगों को ये सब्सटेंस एलर्जिक रिएक्शंस करते हैं, जैसे कि पोलन है, हाउस डस्ट माइट्स है, मोल्ड वगैरह है, एनिमल डेंडर, ये सभी एग्जाम्पल है एलर्जेंस के। यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल है, आप देख सकते हैं कि कुछ लोगों को हाउस होल्ड डस्ट की एलर्जी होती है कि समझो कि घर पे जब आप देखें कि किसी जगह पे डस्ट पार्टिकल्स जमा हुए हैं और जब आप उसको साफ़ करने जाते हो या फिर बहुत दिनों से अपने अलमारी के अंदर किताब रखी है और वो किताब को आप लेते हैं तो उसके ऊपर समझो कि थोड़ी सी धूल मिट्टी वगैरह आ चुकी है, तो तुरंत आप उसके कांटेक्ट में आओगे तो आपको जब समझो कि एलर्जिक सिम्टम्स डेवलप होते हैं तो उसका मतलब ये हो जाएगा कि आपको ये डस्ट पार्टिकल्स की एलर्जी है। जो पेट होते हैं कि लाइक समझो कि आपके पास कैट है, डॉग है, उसके हेयर के कांटेक्ट में आते हैं तो भी कोई एलर्जिक रिएक्शंस होती है, तो उसका मतलब भी ये हुआ कि आपको वो सब्सटेंस की एलर्जी है। फिर कुछ लोगों को इंसेक्ट के बाइट्स, जैसे कि ये मधुमक्खियाँ है, तो उसके बाइट के बाद बॉडी के ऊपर काफ़ी अलग अलग रिएक्शंस देखने को मिलती है, जैसे कि काफ़ी इन्फ्लेमेशन डेवलप होना, ईचिंग जैसा होना, रैशेस वगैरह डेवलप हो जाते हैं, तो उसके लिए ये इंसेक्ट वगैरह एलर्जेंस का काम करती है। तो फ्लोरोसेंस है, साइट्रस फ्रूट है, स्ट्रॉबेरी, फिश, मिल्क, ऐसे बहुत सारे अलग अलग सब्सटेंस है कि जो वैसे तो हार्मलेस है बट कुछ लोगों के लिए वो एलर्जन का काम करती है। तो अभी जैसे हमने देखा कि ये है एलर्जी के अलग अलग सिम्टम्स कि रैशेस होना, lacrimation, runny nose, sneezing, red eyes and itching. तो अब आप अच्छे से समझिए एलर्जी के जो मेडिकेशन है कि जिनको हम एंटी एलर्जिक्स कहते हैं, तो ये ऐसे मेडिकेशन है कि जो ट्रीट करते हैं और साथ ही साथ जो प्रिवेंट करते हैं ऐसे सिम्टम्स को, कि जैसे कि एलर्जी के कारण आपको कंजेशन हुआ है, रनी नोज जैसे सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं, तो उसके अंदर एंटीहिस्टामाइन से, नज़ल डीकंजेस्टेंट से और उसमें भी पॉपुलर ये ल्यूकोट्राइन मॉडिफायर्स। उसके बाद आप देखें तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड भी प्रिस्क्राइब किए जाते हैं as a anti allergic drugs. तो पॉपुलर ANTI ALLERGIC DRUGS के अंदर आप देखो तो जो एंटीहिस्टामाइन से तो they are फेनिरामाइन मैलेट है, सेट्रिजिन है, डेस्लोराटाडिन है, फैक्सोफिनाडिन है, लिवोसेट्रिजिन है एंड लॉराटिडिन। तो ये जो आप देख सकते हैं ये छः मेडिकेशन के सबसे पॉपुलर ANTI ALLERGIC मेडिकेशन उनको कहा जाता है कि सबसे पॉपुलर जो है ANTI ALLERGIC के अंदर, तो ये मेडिसिन्स जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। उसके बाद हम देखें AVIL का, हम देखें तो AVIL के सिरप भी अवेलेबल है एज वेल एज उसकी टैबलेट भी अवेलेबल होती है। तो AVIL की जो उसको हम फिनारेमाइन मेलेट कहते हैं and a medicine used to treat allergic conditions such as high fever, runny nose, itching skin and skin rashes. कि जब आपको स्किन रैशेस जैसा होता है और साथों साथ उसमें फीवर भी डेवलप हुआ है तो ये सिम्टम भी ये क्योर करके देता है AVIL. फिर it is also used in the prevention and treatment of nausea, vomiting and dizziness due to inner ear disorders like Meniere's disease and also use in a problem of travel sickness. मतलब कि कई बार क्या होता है कि आप ट्रैवलिंग करते हैं उसके दौरान आपको ट्रैवल सिकनेस जैसा फील होता है और उस वक्त भी आपको कई बार नोजिया वॉमिटिंग जैसा होता है, डिजीनेस जैसा फील होता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए ये AVIL कि जो इसके अंदर मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस है फिनारेमाइन मैलेट, तो ये प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिससे आपको ट्रैवल सिकनेस के दौरान काफ़ी रिलीफ मिलती है ये सब सिम्टम्स में से, और आप आसानी से जो है वो ट्रैवलिंग कर सकते हैं without any type of nausea and vomiting. Antihistamines में हम देखें तो दूसरे मेडिकेशन लाइक फ्रॉमफिनारेमाइन भी है, सेट्रिजिन है, लिवोसेट्रिजिन है, क्लोरफिनारेमाइन, क्लेमेस्टिन है, डाइफिनहाइड्रामाइन है, फैक्सोफिनाडिन एंड लॉराटिडिन। तो ये सभी के आप मार्केटेड फॉर्मुलेशंस यहाँ पे देख सकते हैं कि लिवोसेट्रिजिन्स के जो टैबलेट देख सकते हैं, लेवोरिड की जो सिप्ला का प्रोडक्ट है फाइव एम जी की स्ट्रेंथ में वो अवेलेबल है। Same like that cetirizine hydrochloride के टेन एम जी के टैबलेट सेटसिप भी आप देख सकते हैं, फैक्सोफिनाडिन है यहाँ पे as well as cetirizine hydrochloride and chlorpheniramine maleate की जिसकी स्ट्रेंथ है फोर एम जी। ल्यूकोट्राइन मॉडिफायर्स कि उसमें सबसे पॉपुलर आप देख सकते हैं मॉन्टेल्यूकास्ट सोडियम एंड ज़ारफिल्यूकास्ट। तो ये है मॉन्टेल्यूकास्ट कि जिसकी स्ट्रेंथ देख सकते हैं कि टेन एम जी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल टैबलेट्स एंड ज़ारफिल्यूकास्ट कि जिसकी स्ट्रेंथ है ट्वेंटी एम जी।
उसके बाद है जेल्यूटन भी आता है and this medication block the chemical that cause the airways to narrow and tighten. कि जब आपका एयरवे काफ़ी टाइट हो जाता है, नैरो हो जाता है, या फिर जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो ट्रैक है वो समझो कि ब्लॉक होता है और अच्छे से एयर जो है वो अंदर नहीं जा रही, तो उस वक्त एलर्जी के अंदर भी ये एक सिम्टम डेवलप होता है कि रनी नोज जैसा सिम्टम होते हैं और उसके कारण आगे जाके आपका जो एयरवे है वो नैरो होता है और टाइट होता है। तो जब एलर्जिक कंडीशन ऐसी है कि जिसके अंदर रनी नोज के सिम्टम है, एयरवे नैरो हो जाता है, टाइट हो जाता है, तो उस वक्त मॉन्टेल्यूकास्ट सोडियम, ज़ारफिल्यूकास्ट एंड जेल्यूटन काफ़ी इफेक्टिव साबित होते हैं एज अ ल्यूकोट्राइन मॉडिफायर्स। फिर कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स भी काफ़ी हेल्पफुल है एलर्जिक कंडीशन के अंदर और वो भी एज अ एंटी एलर्जिक्स काम करते हैं, जैसे कि कॉर्टिसोन है, प्रेडनिसोन है, प्रेडनिसोलोन, मिथाइल प्रेडनिसोलोन है, डेक्सामिथासोन, और उसके पॉपुलर आप देख सकते हैं डोजेस फॉर्म के tablet as well as dexamethasone का इंजेक्शन भी अवेलेबल होता है। फिर उसी के अंदर उसके सिमिलर मेडिकेशन बीटामिथासोन कि जिसकी बैटनोवेट ये स्किन क्रीम आप देख सकते हैं कि एलर्जी के कारण स्किन ऊपर अलग अलग स्किन डिसीज़ हो चुकी है, तो उसको क्योर करने के लिए ये बीटामिथासोन के ये स्किन क्रीम काफ़ी पॉपुलर है कि जो इफ़ेक्टिव भी साबित होती है to treat such allergic conditions. और हाइड्रोकॉर्टिसोन, तो ये सभी मेडिकेशंस हम कह सकते हैं कि जो एंटी एलर्जिक क्लास के मेडिकेशन है कि जो अलग अलग टाइप के एलर्जिक कंडीशंस उसके होने वाले जो सिम्टम्स वगैरह को ट्रीट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब समझना ज़रूरी है कि ये एंटी एलर्जिक मेडिसिन्स के SIDE EFFECTS वगैरह क्या है। तो SIDE EFFECTS के अंदर सबसे पहले जो हम पॉपुलर साइड इफ़ेक्ट उनके देखें तो ड्रॉसीनेस एंड डिजीनेस, मतलब कि ये मेडिकेशन डेवलप लेने के बाद पर्सन के अंदर ड्रॉसीनेस डेवलप होता है, डिजीनेस जैसा होता है कि जिसके कारण पर्सन को जो है वो नींद आती है। कि ये आप देखिए कि इस तरह से डिजीनेस एंड ड्रॉसीनेस जो है वो डेवलप होता है। तो यहाँ पे एक आपको खास ध्यान रखना है कि जब आप ये एंटी एलर्जिक मेडिकेशंस लेते हैं तो उसके बाद ड्राइव ना करें, डू नॉट ड्राइव, कि ड्राइव करना आपके लिए रिस्की रहेगा बिकॉज समझो कि आप ड्राइव करते हैं और एंटी एलर्जिक मेडिकेशंस लेने के बाद आप ड्राइव करते हैं और ड्रॉसीनेस एंड डिजीनेस जैसा आप फील करो तो उसके कारण कोई एक्सीडेंटल हजार्ड्स जो है वो हो सकते हैं। तो ज़रूरी है कि ड्राइव ना करें। फिर आप समझो कि ऐसे कुछ मशीनरीज वगैरह हैंडल कर रहे हैं तो do not handle such machinery वगैरह।
After taking this anti allergic drugs. तो ये खास आपको ध्यान रखना है एंटी एलर्जिक मेडिकेशंस लेने के बाद। उसके बाद आप देखो तो दूसरे जो उसके सिम्टम्स, सिम्टम्स डेवलप होते हैं साइड इफेक्ट के तौर पे, दैट आर ड्राई माउथ। तो एंटी एलर्जिक्स के कारण ड्राई माउथ जैसा हो सकता है, ड्राई नोज जैसा भी आगे जाके डेवलप होता है, एंड थ्रॉट। उसी तरह से हेडेक भी डेवलप होता है, अपसेट स्टमक, कॉन्स्टिपेशन होता है कुछ केसेस के अंदर, और in some cases trouble sleeping में occurs as a side effect of this medication. If any of this effect persist or worsen, tell your doctor or pharmacist promptly. कि अगर आप इनमें से किसी भी सिम्टम्स या साइड इफ़ेक्ट आपके अंदर डेवलप होती है तो तुरंत आपको PHARMACIST या फिर डॉक्टर को तुरंत कांटेक्ट करें कि जिससे ये सिम्टम्स और ज़्यादा ख़राब ना हो। तो ये है एंटी एलर्जिक मेडिकेशंस, उनकी detail pharmacological study with medicine classification and side effect. तो thank you for attending this lecture. PHARMAROCKS के जो लेक्चर्स है उसके पीडीएफ एंड पीपीटीज आपको PHARMAROCKS की ऐप ऊपर मिल जाएंगी कि जो rapid revision notes affordable price में आपको मिल जाएंगे and they are useful for a all examination. So thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं स्टडी मटेरियल। ये है हमारा व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर कि जहाँ पे आप जुड़ सकते हैं एजुकेशनल वीडियोस के लिए। यूज़ करिए PHARMAROCKS ऐप, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture. तो PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन को अभी डाउनलोड करिए कि जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे and Apple iPhone app on app store. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.